आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, STUDY Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। पार्लियामेंट को हम देखेंगे, Rajya Sabha और Lok Sabha को। दोस्तों ये इंट्रोडक्टरी, ये मतलब इंट्रोडक्शन है, ठीक है। देखिए पार्लियामेंट एम लक्ष्मीकांत का सबसे बड़ा चैप्टर है, तो ये वाला जो लेक्चर है हम इसमें Lok Sabha और Rajya Sabha के बारे में जानेंगे, हम इसमें एमपीज के बारे में जानेंगे, उनका इलेक्शन कैसे होता है, बहुत सारी चीजें देखेंगे। तो क्योंकि ये चैप्टर बड़ा है, मेहनत भी बड़ी होगी, तो इसको मैं पार्ट्स में डिवाइड करूंगा। तो चार से पांच पार्ट्स मुझे लगेंगे पार्लियामेंट को समझाने में। ये एम लक्ष्मीकांत का सबसे बड़ा और सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर है, वन ऑफ सबसे इंपॉर्टेंट नहीं लेकिन one of the most important M Laxmikanth का चैप्टर है। पॉलिटी आप तब तक नहीं समझ पाएंगे जब तक जब तक आप पार्लियामेंट को नहीं समझेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। स्टूडेंट्स को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, Siddhant Agnihotri के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है, फॉलो करिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में लिंक दिया है। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। दोस्तों अगर हम पार्लियामेंट की बात करें तो आपको पता ही है ये हमारा लेजिस्लेटिव ऑर्गन है, ठीक है। हम इसकी कई बार बात कर चुके हैं शुरू से, मतलब polity is equal to parliament, यहीं से ही पॉलिटी शुरू होती है, ठीक है ना। तो अगर हम बात करें तो हमारा पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। अब इसको मैं सब समझा चुका हूं, पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट और इधर presidential form of government, Westminster model of government जो कि ब्रिटेन से लिया है, इसको ये भी कहते हैं, ठीक है। अब आर्टिकल 79 से लेकर 122 पार्ट फिफ्थ ऑफ the constitution में है, याद रखिएगा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। तो हम सब चीज देखने वाले हैं। तो पार्लियामेंट में आता क्या है, ठीक है। सबसे पहले तीन पार्ट्स है। सबसे पहले है हमारा प्रेसिडेंट जो कि सर्वोच्च है, ठीक है। उसके बाद आती है हमारी Rajya Sabha और Lok Sabha, ठीक है। कोई भी बिल को एक्ट बनाना है तो सबसे पहले वो Lok Sabha में इंट्रोड्यूस होगा, Rajya Sabha में पास होगा, तब तक पास नहीं होगा जब तक राष्ट्रपति साइन नहीं करेगा। लेकिन एक चीज गांठ बांध लीजिए, प्रेसिडेंट किसी भी हाउस का मेंबर नहीं होता है, ना ही Rajya Sabha का ना ही Lok Sabha का। Rajya Sabha राज्य है ना, स्टेट्स, काउंसिल ऑफ स्टेट्स बोला जाता है, राज्य स्टेट्स होते हैं। Lok Sabha लोग पीपल, तो Lok Sabha को हाउस ऑफ द पीपल बोला जाता है। बहुत सारे देशों में एक ही असेंबली मिलेगी आपको, लेकिन हमारे यहां बाई कैमरलिज्म है, ठीक है ना। एक हमारी हाउस ऑफ द पीपल है जहां से डायरेक्टली रिप्रेजेंटेटिव चुन के आते हैं लोगों द्वारा, दूसरी है काउंसिल ऑफ स्टेट्स इनडायरेक्टली, ठीक है। समझ गए आप, बहुत ही बढ़िया। उन्नीस सौ चौवन में हिंदी नाम दिए गए Rajya Sabha और Lok Sabha. अब अगर हम बात करें इधर ब्रिटेन की, हम कंपैरिजन करते हुए चलेंगे तो ब्रिटेन में आपको पता ही है जो अपर हाउस है उसको बोलते हैं house of lords, lower house है उसको बोलते हैं हाउस ऑफ कॉमन। तो वहां का जो राजा होता है वो राष्ट्रपति का कार्यभार निभाता है, मतलब राजा जो है, जैसे भारत में प्रेसिडेंट है वहां पे राजा होता है, ठीक है। अमेरिका की बात करें तो अमेरिका के लोअर हाउस को हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव बोला जाता है, अपर हाउस को सेनेट बोला जाता है। और जो उसके बाद प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है तो प्रेसिडेंट जो है, जैसे हमारे प्राइम मिनिस्टर के पास सारी ताकत है, वहां पर प्रेसिडेंट के पास ताकत है। तो सब मैं आपको समझा ही चुका हूं, कोई भी इसमें दिक्कत नहीं है। उसके बाद हम Rajya Sabha और Lok Sabha के बारे में अब अच्छे से समझते हैं, ठीक है।
सबसे पहले Rajya Sabha की स्ट्रेंथ कितनी होती है? 250 याद रख लीजिए, 250। कभी भी 250 आप देखें तो तुरंत आपको याद आ जाना चाहिए Rajya Sabha, Rajya Sabha की स्ट्रेंथ होती है, ठीक है, 250 है, ठीक है, 250 मैक्सिमम स्ट्रेंथ, 250 सीटें हैं, स्ट्रेंथ मतलब कितनी सीट है। 238 इसमें रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द स्टेट्स होते हैं, समझ रहे हैं, और बाकी 12 को प्रेसिडेंट नॉमिनेट करते हैं। मतलब यहां पे स्टेट लेजिस्लेचर से, मतलब जो यहां पे वोटिंग होती है, जिस तरीके से प्रेसिडेंट को चुना जाता है वैसे ही Rajya Sabha में भी चुनाव होते हैं, समझ गए। तो यहां पे भी और स्टेट लेजिस्लेचर से भी लोग चुन के आ जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, समझ गए। इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है, याद रखिएगा, इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है जो Rajya Sabha होती है, पब्लिक वोट नहीं करती है, जैसा प्रेसिडेंट का होता है ना वैसे ही, ठीक है, सेम टू सेम, कोई उसमें दिक्कत नहीं। तो प्रेसिडेंट इलेक्शन को मैं समझा चुका हूं, अब मैं नहीं समझाऊंगा, ठीक है। Rajya Sabha में अभी 245 मेंबर्स हैं, ठीक है, जिसमें से 229 मेंबर्स जो है वो स्टेट्स को रिप्रेजेंट करते हैं, चार मेंबर को, बाकी जो चार मेंबर्स हैं वो यूनियन टेरिटरीज को और 12 मेंबर्स को प्रेसिडेंट नॉमिनेट करता है, समझ गए आप। अभी प्रेजेंटली 245 है स्ट्रेंथ जो है। अब दोस्तों आप एक चीज समझिए, हमारे यहां जो सीट है वो पॉपुलेशन के हिसाब से है। जैसे Rajya Sabha और Lok Sabha की सीट अलग अलग है। अब जैसे आप यूपी को ले लीजिए, यूपी में Rajya Sabha की सीट 31 है, ठीक है, बाकी यूपी में सबसे ज्यादा है और Lok Sabha की भी सबसे ज्यादा है, लेकिन बाकी राज्यों में कम है, ठीक है, बाकी राज्यों में कम है। क्यों? क्योंकि यूपी की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है। तो हमारे यहां पॉपुलेशन के हिसाब से सीटों को रखा गया है, मैथमेटिकल कैलकुलेशन की गई है। अमेरिका में देखें तो अमेरिका में ऐसा कुछ नहीं है। अमेरिका में सेनेट में जो अपर हाउस है, ठीक है, हमारे यहां अपर हाउस Rajya Sabha है, वहां पे जो राज्यों को रिप्रेजेंट करता है वो है सेनेट, और उसमें जो इलेक्ट होके आता है वो है सेनेटर, ठीक है। तो जो सेनेट में अमेरिका में 50 राज्य हैं और हर एक राज्य की दो सीटें हैं, यानी कि सेनेट में कितनी टोटल सीट हुई? 100 सीटें। समझे कि नहीं आप? अमेरिका में टोटल 50 राज्य हैं और हर एक राज्य की दो सीटें हैं, तो सेनेट में 100 सीटें हैं, डिस्पाइट कि कितनी अमेरिका की पॉपुलेशन है, कितनी राज्यों में वहां पे पॉपुलेशन है। तो हमारे यहां जो कंसेप्ट है वो पॉपुलेशन पे डिपेंड करता है, Rajya Sabha और Lok Sabha की सीटों का हम किस तरीके से उसको असाइन करते हैं, लेकिन अमेरिका में कोई वो पॉपुलेशन पे डिपेंड नहीं करता है। ये चीज, ये चीज आप समझे, ये आपको समझनी जरूरी है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं Rajya Sabha की, तो याद रखिएगा इसको हाउस ऑफ द स्टेट बोलते हैं। स्टेट्स को रिप्रेजेंट किया ये करता है, ठीक है। जो Rajya Sabha के मेंबर्स होते हैं, ठीक है, elected members of the state legislative assembly not nominated. तो वही प्रेसिडेंट का कंसेप्ट आप यहां पे अप्लाई करिए, वहां से Rajya Sabha के मेंबर्स को चुना जाता है।
समझ रहे हैं? सिंगल ट्रांसफरेबल वोट होता है, एक ही वोट होता है। दो तरीके से चुन सकते हैं, एक होता है लिस्ट सिस्टम और एक होता है सिंगल ट्रांसफरेबल वोट। हमने सिंगल ट्रांसफरेबल वोट लिया है, लिस्ट सिस्टम को नहीं लिया है। समझ रहे हैं? और जैसा कि मैंने बताया Rajya Sabha में जो सीटें हैं वो पॉपुलेशन के हिसाब से यहां पे असाइन की गई हैं, ठीक है। उसके बाद यूनियन टेरिटरीज को भी रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। देखिए यूनियन टेरिटरीज आपको पता है अभी प्रेजेंटली आठ यूनियन टेरिटरीज है हमारी, है ना। बहुत छोटी जो यूनियन टेरिटरीज होती हैं, ठीक है, उनमें लेजिस्लेचर्स नहीं होती है, है ना। अब ये सात लिखा है, ठीक है, ये सात नहीं अब तो आठ हो गई है, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं यूनियन टेरिटरीज की, तो जो दो यूनियन टेरिटरीज है, दिल्ली और पुडुचेरी, उसी की ही उसी का ही रिप्रेजेंटेशन है Rajya Sabha में, क्योंकि इन्हीं की असेंबलीज है। बाकियों की आ, हम देखते हैं रिप्रेजेंटेशन नहीं है, क्योंकि वो बहुत छोटे हैं, वो यूनियन टेरिटरीज बहुत ज्यादा छोटी है, बहुत कम लोग रहते हैं, तो उसके लिए फिर मतलब वो इतना रिलेवेंट नहीं लगा, ठीक है। तो ये चीज, तो यूनियन टेरिटरीज यहां पे भी सेम प्रोसीजर प्रोसीजर होता है, इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है, ठीक है। और इलेक्टर इलेक्टोरल कॉलेज जो है इसके लिए कंस्टिट्यूट किया जाता है, ठीक है ना। और again proportional representation by single transferable vote. फिर उसके बाद बारह मेंबर्स जो है, ठीक है, वो प्रेसिडेंट नॉमिनेट करता है, समझ गए ना। तो यानी कि किस तरीके से Rajya Sabha में लोग चुन के आते हैं, यहां पे जो दो सौ अड़तीस मेंबर्स हैं वो इलेक्ट होके इनडायरेक्ट इलेक्शन, ठीक है, वैसे आएंगे, बारह को नॉमिनेट किया जाएगा और बाकी जो मेंबर्स हैं वो यूनियन टेरिटरी से आएंगे, समझ गए। उसके बाद फिर बारह मेंबर्स जो है वो डाइवर्स फील्ड से, ठीक है। अब कभी-कभी ऐसा होता है कि नॉमिनेशन इसलिए जरूरी है, आप सोचते होंगे कि प्रेसिडेंट नॉमिनेट क्यों करता है, वो इसलिए जरूरी है क्योंकि कभी-कभी जो लोग आते हैं, ठीक है, वो नेता होते हैं, वो पॉलिटिशियंस होते हैं, ठीक है। अब हो सकता है उनको कुछ स्पेशल फील्ड में नॉलेज ना हो, तो यहां पे नॉमिनेशन इसलिए जरूरी है। जैसे कोई बहुत बड़ा प्रोफेसर है, ठीक है, जैसे कोई बहुत बड़ा साहित्यकार है, अब वो इलेक्शन तो लड़ेगा नहीं, वो इलेक्शन तो लड़ेगा नहीं, तो लेकिन उसकी जरूरत तो है ना सोसाइटी बनाने के लिए, देश को बनाने के लिए, नॉमिनेट कर दो, ठीक है। उसको इनडायरेक्टली बैकडोर होता है, पीछे के दरवाजे से इन लोगों को लेके आया जाता है जो कि आर्ट में बहुत बढ़िया करते हैं, लिटरेचर, साइंस और सोशल सर्विस में बहुत बढ़िया करते हैं, ताकि बैलेंस बना रहे, समझ रहे हैं। क्योंकि हमको ज्ञान चाहिए ना, ज्ञान से ही देश का विकास होता है। तो अब होता क्या है कि ज्ञानी लोग जो होते हैं वो कहां उनको ज्यादा पॉलिटिक्स में, ज्यादातर आप देखेंगे वो अपने में ही, और सोसाइटी को भले ही वो एजुकेशन देते हैं लेकिन वो अपने में ही रहते हैं, है ना, और उनका ही एक अपना दायरा होता है, पॉलिटिक्स में वो लोग इतना नहीं आते हैं, ठीक है। तो ऐसे लोगों को वंचित ना किया जाए, ठीक है, और सोसाइटी पे पूरा इनका प्रभाव रहे, तो प्रेसिडेंट यहां पे बारह मेंबर्स को नॉमिनेट भी करता है Rajya Sabha में, ठीक है। उसके बाद दोस्तों Lok Sabha की कॉम्पोजिशन देख लेते हैं। Lok Sabha में पांच सौ बावन स्ट्रेंथ है, पांच सौ बावन मेंबर्स है, मैक्सिमम स्ट्रेंथ की बात की गई है दोस्तों, याद रखिएगा, मैक्सिमम मतलब इससे ज्यादा नहीं हो सकती, लेकिन अभी प्रेजेंटली बात करें तो 545 मेंबर्स हैं, ठीक है। अगर यहां पे मैक्सिमम स्ट्रेंथ जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं वो कितने हो सकते हैं, 530 मेंबर्स, ठीक है। बाकी 20 मेंबर्स को नॉमिनेट, मतलब यूनियन टेरिटरीज को रिप्रेजेंट करेंगे और दो मेंबर्स को नॉमिनेट किया जाएगा, ये एंग्लो इंडियन कम्युनिटी, कम्युनिटी से होंगे, ठीक है। प्रेजेंटली क्या है, प्रेजेंटली 545 मेंबर्स हैं, ठीक है। 530 मेंबर्स जो हैं वो चुन के आ रहे हैं, 13 मेंबर्स जो हैं वो यूनियन टेरिटरी से आ रहे हैं, दो को प्रेसिडेंट नॉमिनेट करता है। तभी आप देखते होंगे कि 543 सीटों पे इलेक्शन होते हैं, समझ रहे हैं? ये चीज आप समझ के चलिए दोस्तों, इंपॉर्टेंट है। आप यहां पे देखिए मैक्सिमम स्ट्रेंथ कितनी है, पांच सौ बावन, लेकिन अभी कितनी है, 545। 530 मेंबर्स है, लेकिन अभी 530 मेंबर्स पूरे चुन के आते हैं। 20 मेंबर्स हैं, अभी 13 मेंबर्स यूनियन टेरिटरीज को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये 20 मेंबर्स मैक्सिमम स्ट्रेंथ है, और बाकी दो मेंबर्स जो है वो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी से आते हैं। अब ये एंग्लो इंडियन कम्युनिटी को उसको 1961 में हटा दिया गया था, लेकिन अब फिर इसको इंट्रोड्यूस किया गया है कि इनको तो नॉमिनेट करना ही पड़ेगा, ठीक है ना। उसके बाद दोस्तों Lok Sabha की कुछ हम कैरेक्टरिस्टिक्स देख लेते हैं। ये it, it, Lok Sabha के जो मेंबर्स होते हैं they are elected by the people, ठीक है। So they are directly elected by the people. आपको पता ही है Lok Sabha के चुनाव होते हैं तो उसको हाउस ऑफ द पीपल भी बोला जाता है, ठीक है। जो राज्य है वो कंस्टिट्यूएंसी में डिवाइड होते हैं, ठीक है, निर्वाचन क्षेत्र होता है हर किसी का, और उसके बाद एक कंस्टिट्यूएंसी से कैंडिडेट खड़ा होता है, खड़े होते हैं इनफैक्ट अपनी अपनी पार्टीज वहां से कैंडिडेट खड़ा करती हैं, और एक ही इंसान जो है वो चुन के आएगा और उस कंस्टिट्यूएंसी को रिप्रेजेंट करेगा, समझ रहे हैं। तो ये भी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है कि Lok Sabha में, Rajya Sabha में ऐसा कोई कंसेप्ट नहीं था, लेकिन Lok Sabha में क्या होता है, जो राज्य होते हैं वो कंस्टिट्यूएंसी में डिवाइड होते हैं, छोटी छोटी टेरिटोरियल कंस्टिट्यूएंसी होती है, ठीक है ना। और वहां से फिर कैंडिडेट्स खड़े होते हैं, और हमारे first past the post system है, मतलब जो जीता वही सिकंदर, फर्क नहीं पड़ रहा उसको कितने वोट मिले, 40% वोट मिले, 5% वोट मिले, 10% वोट मिले, जिसको ज्यादा वोट मिले हैं वही जीतेगा। मतलब जैसे मान लीजिए यहां पे 10 लोग खड़े हैं, ठीक है, अब एक इंसान को यहां पे 11% वोट मिले, बाकी लोगों में बट गए, दूसरा जो है उसको 10% वोट मिले, तीसरा 9, इस तरीके से। तो अब आप खुद देखिए कि यहां पे इस इंसान को 11% ही खाली वोट मिले हैं, दूसरे इंसान को 10% वोट मिले हैं, तो कितना कम अंतर है। टेक्निकली देखें तो 10% वाले को भी जगह मिलनी चाहिए, लेकिन ऐसा हमारे है नहीं, क्योंकि हमारे यहां first past the post system है, मतलब इस 11% वाले को ही जगह मिलेगी, इसी को ही हम जीता हुआ करार देंगे। तभी आप देखते नहीं है कि भाजपा ने 36% वोट लिए, कांग्रेस ने 30% वोट लिए, उसका मतलब यही है, ठीक है ना। यहां पे मेजोरिटी नहीं है कि आपको 50% से ज्यादा मिलेगा तब आप आएंगे, यहां पे जिसको ज्यादा वोट मिल रहे हैं वो चुन के आएगा, ठीक है ना। वोटिंग एज जो है वो पहले 21 साल थी, 1988 में इसको घटा के 18 साल कर दी गई। सिक्सटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में भी पूछा जाता है। साथ ही साथ दोस्तों यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज, हर कोई वोट कर सकता है जो भी एडल्ट है, समझ गए। उसके बाद दोस्तों यूनियन टेरिटरीज को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, यहां पे बाकायदा यूनियन टेरिटरीज को भी आप रिप्रेजेंट करते हैं। 1965 में ये पूरा दिया गया है। तो अभी मैंने बताया कि यूनियन टेरिटरीज का रिप्रेजेंटेशन कैसे होता है। अभी प्रेजेंटली 13 मेंबर्स यूनियन टेरिटरीज को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। फिर उसके बाद एंग्लो इंडियन कम्युनिटी, ठीक है, एंग्लो इंडियन कम्युनिटी जो है उसको भी, मतलब उसके भी जो दो मेंबर्स है उसको नॉमिनेट किया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। Lok Sabha में कैसे इलेक्शन होता है दोस्तों, ये आपको पता ही है। अभी तो मैंने आपको बताया कि राज्य जो होता है वो कॉन्स्टिट्यूएंसी में डिवाइड होते हैं, वही सीट होती है बेसिकली, ठीक है। जैसे लखनऊ कॉन्स्टिट्यूएंसी है, लखनऊ एक सीट हो गई, ठीक है। आ, अब कोई भी शहरों में जो कॉन्स्टिट्यूएंसी, राज्य के जो शहर होते हैं वो एक शहर एक कॉन्स्टिट्यूएंसी है और वहां से फिर लोग चुन के आते हैं, ठीक है। और ये जो रेशियो होता है, एक चीज याद रखिएगा, जो रेशियो होता है ना, नंबर और जो, जो नंबर होते हैं और जो पॉपुलेशन के बीच में रेशियो होता है, ठीक है, मतलब सीटों का जो बंटवारा होता है और जो पॉपुलेशन के बीच में रेशियो होता है वो हर स्टेट में बराबर होता है, मतलब भेदभाव नहीं किया है, समझ रहे हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद दोस्तों रिजर्वेशन, क्या एससी और एसटी को रिजर्वेशन है? बिल्कुल है, ठीक है, रिजर्वेशन है। 2020 तक ये रिजर्वेशन चलेगा। ओरिजिनली इसको 10-10 साल पे ऑपरेट किया जाना था, मतलब हर 10-10 साल पे इसको देखना था, लेकिन अभी हम देखते हैं कि नाइंटी फिफ्थ अमेंडमेंट एक्ट जो हुआ 2009 में रिजर्वेशन दिया गया। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज, रिजर्वेशन है लेकिन कम्युनल इलेक्टोरेट नहीं है। हमारे डेमोक्रेसी है ना, पहले क्या हुआ था, अब 1909 का मिंटो मॉर्ले रिफॉर्म याद करिए, उसमें सेपरेट इलेक्टोरेट का कंसेप्ट ले आए थे ब्रिटिश, मतलब मुस्लिम जो कैंडिडेट खड़े हो रहे हैं उसके लिए मुस्लिम वोट करेंगे, हिंदू जो कैंडिडेट खड़े हैं उसके लिए हिंदू वोट करेंगे। हमारा ऐसा नहीं है, हमारे हर कोई वोट कर सकता है। अगर कोई मुस्लिम कैंडिडेट है तो उसके लिए एससी, एसटी, सिख, ईसाई, हिंदू हर कोई वोट कर सकता है। ऐसा नहीं है कि अगर कोई हिंदू है तो उसके लिए हिंदू वोट करेगा। तो ये, ये रिजर्वेशन नहीं है, लेकिन हाँ reservation of seats SC ST इसका प्रावधान है। उसके बाद दोस्तों हम देखते हैं कि ड्यूरेशन कितना होता है, ठीक है। चलिए मैं अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से भी, मतलब अमेरिका में जो कांग्रेस है, अमेरिका के पार्लियामेंट को कांग्रेस बोलते हैं, वहां से भी कंपेयर करके करते हुए चलता हूं। Rajya Sabha, ठीक है, Rajya Sabha में जो मेंबर चुन के आया है, उन्नीस सौ बावन में Rajya Sabha को बनाया गया था, ठीक है। तो Rajya Sabha में जो मेंबर चुन के आया उसका ड्यूरेशन वो कितने टाइम तक रहेगा? देखिए एक चीज याद करिए, ये परमानेंट बॉडी है, ठीक है, Rajya Sabha. ये कुछ चीजें आपको याद रखनी है। परमानेंट बॉडी है, Rajya Sabha हमेशा रहेगी, इसको डिसॉल्व नहीं किया जा सकता, डिसोल्यूट नहीं किया जा सकता। Lok Sabha को, Lok Sabha का डिसोल्यूशन हो सकता है, क्योंकि Lok Sabha में हम देखते हैं, Lok Sabha में क्या होता है, Lok Sabha में कभी सरकार गिर गई या उसका टर्म खत्म तो मतलब डिसॉल्व हो गई, ठीक है, डिसोल्यूशन हो सकता है। Rajya Sabha में ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है। तो एक जो यहाँ पे हाउस है वो कंटिन्यूअसली काम करेगा, तो ये परमानेंट बॉडी है, ठीक है। याद रखिए वन थर्ड मेंबर, यानी कि हर तीसरा में से एक इंसान, यानी कि हर तीसरा जो मेंबर होता है दो साल में रिटायर होता रहता है। ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हर तीसरा वन थर्ड मेंबर, ठीक है, one out of three member ये दो दो साल में रिटायर होते रहते हैं और उसके बाद फिर फ्रेश इलेक्शंस होते हैं, ठीक है ना।
और प्रेसिडेंट फिर बाद में नॉमिनेट भी करता है हर तीसरे साल में, ठीक है। कोई term of office of members as such constitution ने फिक्स नहीं किया है, लेकिन 1951 ये representation of the people act आपको याद रखना है, इसमें गाइडलाइंस दी गई हैं, ठीक है, Lok Sabha Rajya Sabha के लिए। कॉन्स्टिट्यूशन में तो इनका टर्म फिक्स नहीं है, लेकिन representation of the people act में छह साल का इनका टर्म फिक्स किया है कि Rajya Sabha में जो मेंबर्स होंगे वो छह साल उनका टर्म होगा, ठीक है। अब आप ध्यान रखिए, आप इसमें कंफ्यूज मत करिएगा, ये जो वन थर्ड, ये रिटायरमेंट की बात हो रही है, मतलब हर दो साल में इतने मेंबर्स रिटायर होंगे, ठीक है ना, और ये टर्म कितना होगा समझ रहे हैं, मतलब अगर आप Rajya Sabha में चुन के आते हो तो आप छह साल पूरा करेंगे, परेशान मत होइए, आपको दो साल में रिटायर नहीं किया जाएगा, लेकिन यहां पे दो दो साल में रिटायरमेंट होता रहता है जो वन थर्ड मेंबर्स है उनका, समझ रहे हैं, हर तीसरा इंसान दो दो साल में, वरना तो फिर Rajya Sabha में भी फिर स्ट्रेंथ को बनाना बढ़ाना पड़ जाएगा ना। Lok Sabha की ये ड्यूरेशन क्या होती है, ठीक है, नहीं रुकिए मैंने इसको अगली, हाँ Lok Sabha की जो ड्यूरेशन है, Lok Sabha की ड्यूरेशन आपको पता ही है, नॉर्मल टर्म होती है पांच साल, लेकिन इसको डिसॉल्व कर दिया जाता है। जैसे Rajya Sabha परमानेंट बॉडी है ना, तो यहां तो छह साल कंप्लीट होंगे ही होंगे जो मेंबर्स है। Lok Sabha में कोई जरूरी तो है नहीं, आज है कल सरकार गिर गई, क्या होगा, एक साल में कितनी बार ऐसा हुआ, एक साल में सरकार गिर गई, सबको इस्तीफा देना पड़ेगा, प्राइम मिनिस्टर को इस्तीफा देना पड़ेगा, मेंबर्स को इस्तीफा देना पड़ेगा, जाहिर सी बात है, ठीक है ना। तो इसका पांच साल नॉर्मल टर्म होता है, ठीक है, नॉर्मल टर्म पांच साल होता है, लेकिन जब भी इलेक्शंस होते हैं इसको ऑटोमेटिकली डिसॉल्व कर दिया जाता है, ठीक है। तो एक कंटिन्यूइंग चैंबर नहीं है जैसे Rajya Sabha है, ठीक है, तो ये चीज। उसके बाद दोस्तों मेंबरशिप, अगर आपको मेंबर होना है, अगर आपको Rajya Sabha और Lok Sabha का Lok Sabha का चुनाव लड़ना है तो आपको क्या करना पड़ेगा। लोग पॉलिटिक्स को सीरियसली नहीं लेते हैं मेरे हिसाब से। पॉलिटिक्स को जिस दिन हम पॉलिटिक्स को सीरियसली लेना शुरू कर देंगे उस दिन भारत बहुत महान देश हो जाएगा, बहुत महान, जैसा वो महान रहा है सदियों से वैसे ही, ठीक है। ऐसा इसलिए है क्योंकि ज्यादातर इंटेलेक्चुअल्स जो बड़े बड़े साइंटिस्ट होते हैं, जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं, वो इलेक्शन में आते नहीं, वो पॉलिटिक्स में आते नहीं है, वो दूर रहते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए, बल्कि पॉलिटिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है। विदाउट पॉलिटिक्स, विदाउट आपके पास जब तक पावर नहीं होगी तब तक आप कुछ चेंज नहीं कर सकते, ये चीज आप मान के चलिए। तो पावर तो जरूरी है, तो पॉलिटिक्स अगर आप कंस्ट्रक्टिव पॉलिटिक्स कर रहे हैं, देश के लिए कर रहे हैं, बहुत अच्छा है। तो ऐसे लोगों को तो आगे आना चाहिए जो कुछ देश के लिए करना चाहते हैं, समझ रहे हैं। फिलहाल हम अपने लेक्चर पे वापस आते हैं, मॉरल लेक्चर नहीं दूंगा फिलहाल। तो मेंबरशिप ऑफ द पार्लियामेंट, सबसे पहले तो आपको भारत का नागरिक होना पड़ेगा, ओथ लेनी पड़ेगी, ठीक है। अब ओथ लिखा हुआ है, ठीक है, ओथ मैंने दोस्तों इंक्लूड नहीं की है, आप देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद Rajya Sabha का मेंबर होने के लिए मिनिमम एज है तीस साल, याद रखिएगा, Rajya Sabha तीस साल, Lok Sabha के लिए पच्चीस साल। पच्चीस साल के हो जाओ, Lok Sabha का चुनाव लड़ो, बहुत बहुत बढ़िया पक्ष मिलते हैं, आपको बता दूं। लोक Lok Sabha और Rajya Sabha में जो लोग चुन के आते हैं ना, एक एक लाख उनकी सैलरी होती है जो मेंबर्स होते हैं, ठीक है। सैलरी तो छोड़ ही दो, बाकी एक्स्ट्रा इतना मिलता है कि ना पूछिए, मेडिकल फैसिलिटीज, रहने के लिए घर, बाकी पावर तो मिलती ही मिलती है। लेकिन अगेन ये सब चीजें इसलिए दी जाती है क्योंकि आप लोग मेहनत करते हैं, जो भी मेंबर्स आते हैं, ठीक है, इनके ऊपर बहुत बड़ा दायित्व है कि इनको देश को बनाना है। अब बहुत सारे मेंबर्स ऐसे हैं जिनके ऊपर क्रिमिनल केस चल रहे हैं, जो गुंडे हैं, बदमाश हैं, ऐसे बहुत सारे हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए। इसीलिए Lok Sabha Rajya Sabha में इंटेलेक्चुअल्स को आना चाहिए, उनको चुनाव लड़ना चाहिए। तो जो इंटेलेक्चुअल सुन रहा है भैया, जो बढ़िया एकदम आ, आ, कुछ देश के लिए जो करना चाह रहा है, वो तो जरूर आगे आए, है ना। और जिसका कंस्ट्रक्टिव दिमाग है, कंस्ट्रक्टिव अगर चीजों में आपका मन लगता है तो वो तो जरूर आगे आए, इलेक्शन लड़े, ठीक है। लेकिन इलेक्शन लड़ने में पैसा भी बहुत होता है, <laughs> खर्च होता है। उसके बाद क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, जो पार्लियामेंट कहता है। क्वालिफिकेशन में again representation of the people act में सब लिखा हुआ है। क्वालिफिकेशन क्या है? सबसे पहले तो आपके पास वोटर आईडी कार्ड होना चाहिए, ठीक है, रजिस्टर्ड एज एन इलेक्टर, ठीक है, फॉर अ पार्लियामेंट्री कंस्टिट्यूएंसी। उसके बाद अगर मान लीजिए कि आप रिजर्व्ड सीट के लिए चुनाव लड़ रहे हैं, ठीक है, तो आपको उसका मेंबर होना पड़ेगा। ये तो बात हुई क्वालिफिकेशंस की, ठीक है। अब हम डिस्क्वालिफिकेशंस की बात कर लेते हैं, ठीक है। डिस्क्वालिफिकेशन लिख लीजिएगा आप यहाँ पे, डिस्क्वालिफिकेशन में लिखना भूल गया। डिस्क्वालिफिकेशन मतलब कब आपको डिस्क्वालीफाई किया जाएगा और कब आप मेंबर नहीं हो सकते। अगर मान लीजिए कि आपने कोई ऑफिस होल्ड किया है, जैसे आप कोई सरकारी नौकरी में या कुछ भी, तब आपको फिर मेंबरशिप जो है वो आपकी छीन ली जाएगी, आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। अगर आप मेंटली अनस्टेबल हैं, ठीक है, या कोर्ट ने बोला है कि आप मेंटल मेंटली सही नहीं है, आपकी दिमागी का दिमागी हालत सही नहीं है, तब आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, ठीक है। अगर मान लीजिए कि आप भारत के सिटीजन नहीं है, ठीक है, भारत के सिटीजन नहीं है या आपने कहीं और की नागरिकता ली हुई है, तब आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। अगर आप भारत के संविधान के हिसाब से, आप पार्लियामेंट के हिसाब से नहीं चल रहे हैं, ठीक है, तब आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। अब इसमें क्या क्या, किस कौन से जो पार्लियामेंट ने लॉ बनाए हैं उस पर डिस्क्वालीफाई किया जाएगा, ये again 1951 representation of the people act में दिया गया है, ठीक है। अब इसमें क्या क्या आता है, अगर मान लीजिए कि आप गिल्टी हैं, आपको सजा मिली है, ठीक है, आप करप्ट प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व हैं, ठीक है, तब आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा इलेक्शंस में, ठीक है। अगर आपको कॉन्विक्ट नहीं किया गया है, आपको दो से ज्यादा साल की सजा नहीं दी हुई है, ठीक है, उससे कम है तब तो ठीक है, लेकिन अगर ऐसा है तब आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। आपको पता ही है कि जब भी इलेक्शन होते हैं तो आपको पूरी अपनी प्रॉपर्टी जो भी आपके पास है वो सब आपको ब्यौरा देना पड़ता है इलेक्शन कमीशन को। अगर आप टाइम पे नहीं देते तब आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। अगर आपका कोई इंटरेस्ट है, आप सरकारी काम कर रहे हैं, ठीक है, और कोई भी कॉन्ट्रैक्ट्स या वर्क्स या सर्विस में अगर आपका बहुत ज्यादा जुड़े हुए हैं, कोई भी संस्था से जुड़े हुए हैं, ठीक है, तो फिर जाहिर सी बात है अगर आप पार्लियामेंट के मेंबर होंगे तो आप उन्हीं के लिए काम करेंगे, तो भी आपको इस बेसिस पे भी डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। अगर आप किसी भी कॉर्पोरेशन में 25% से ज्यादा शेयर होल्ड कर रहे हैं तब भी आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, ठीक है। अगर आप डिसलॉयल, एंटी नेशनल है, डिसलॉयल टू द स्टेट, तब भी आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। अगर आप दो ग्रुपों के बीच में एनिमिटी फैला रहे हैं तब भी आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जा रहा जाएगा। घूस ले रहे हैं तब भी आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, ठीक है। अगर आप क्राइम को बढ़ावा दे रहे हैं तब भी आपको डिस्क्वालीफाई। अब मुझे आप बताइए, ये सारे पॉइंट्स आपने देख लिए, पॉलिटिशियंस में, ज्यादातर पॉलिटिशियन में सब तो नहीं ऐसे होते, लेकिन सारे पॉइंट्स आपको मिलेंगे। ये सारे पॉइंट्स किसी ना, हर पॉलिटिशियन कभी ना कभी रिश्वत लेता ही है, ठीक है। दो ग्रुपों के बीच में बहुत तो लोग ऐसे हैं जिनकी पॉलिटिक्स ही दो ग्रुपों के बीच में लड़ाई झगड़ा करवा दो, दंगे करवा दो, वैसे चलती है, समझ रहे हैं। तो ये जो पॉइंट्स है ना, ये आपको सब मिलेंगे, उसके बावजूद इनको डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाता डिफेक्शन के ग्राउंड पे। मगर मान लीजिए कि आपने अदला बदली कर ली, ठीक है, ये भी यहाँ पे ये टेंथ शेड्यूल में लिखा हुआ है, एंटी डिफेक्शन लॉ आया था ना, टेंथ शेड्यूल में लिखा हुआ है कि भैया जो मेंबर हैं वो पार्टी में ही रहे, अगर अदला बदली की तो समझ लो तुमको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, ठीक है। ऐसे कई बार केसेस हुए हैं, ठीक है। अब डिफेक्शन में क्या क्या यहाँ पे डिस्क्वालिफिकेशन रूल्स है। सबसे पहले अगर मान लो कि वो वॉलेंट्री अपनी मेंबरशिप दे देता है पॉलिटिकल पार्टी की, ठीक है। अब दूसरा पॉइंट ये है कि मान लीजिए कि वोटिंग होनी है पार्लियामेंट में और पॉलिटिकल पार्टी ने जो जिस पार्टी से वो बिलोंग करता है वो बोलता है कि देखो हर मेंबर जो है जिस भी प्रस्ताव से वोट होना है उसके फेवर में वोट करेगा, लेकिन कभी-कभी मेंबर्स बदल जाते हैं, अगेंस्ट में वोट कर लेते हैं, तो पॉलिटिकल पार्टी ने कुछ कहा है, वोटिंग कुछ और हो रही है, ऐसे मेंबर्स को भी डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है on the ground of defection. Defect हैं ये मेंबर्स, ठीक है ना। उसके बाद अगर कोई निर्दलीय कैंडिडेट, बेटा चुनाव तो तुमने निर्दलीय लड़ा, लेकिन चुनाव लड़ने के बाद तुमने पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर ली, तो यहां सपोर्ट आप दे सकते हो लेकिन पार्टी ज्वाइन नहीं कर सकते हो। डिफेक्शन के उस आधार पे आपको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है, ठीक है ना। और कोई भी नॉमिनेटेड मेंबर्स है वो पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर ले, उसको भी डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। लेकिन ये डिस्क्वालीफाई, डिस्क्वालीफाई आप सुन रहे हैं, ताकत यहां पे स्पीकर के हाथ में रहती है। स्पीकर अगर चाहेगा, स्पीकर Lok Sabha में स्पीकर होता है, Rajya Sabha में चेयरमैन होता है जो कि वाइस प्रेसिडेंट होता है, तो उनके पास मामला जाता है, अगर वो चाहेंगे तभी डिस्क्वालिफिकेशन होगा। देखते हैं मामले को, अगर इनमें से कोई क्राइटेरिया फेल हुआ तो डिस्क्वालीफाई कर देते हैं वो। अब ये वैकेशन मतलब यहां पे सीटें कब खाली होती हैं, ठीक है, सीटें तब खाली होंगी अगर मान लीजिए कोई भी मेंबर्स के पास डबल, मतलब कोई भी मेंबर है उसके पास डबल मेंबरशिप है, ठीक है, मतलब वो Lok Sabha का भी मेंबर है, Rajya Sabha का भी मेंबर है, तो उसको एक हाउस की अपनी मेंबरशिप छोड़नी होती है, दोनों हाउस के आप मेंबर नहीं हो सकते, ठीक है। उसके बाद मान लीजिए चुनाव हो गया, आप हाउस में चुन के आ गए, और अगर आप स्टेट लेजिस्लेचर के भी मेंबर हैं तो आपको स्टेट लेजिस्लेचर की मेंबर छोड़नी पड़ेगी। मतलब सेम टाइम पे आप Lok Sabha, मान लीजिए आप यूपी में, ठीक है, यूपी में आप विधानसभा के मेंबर हैं और आप अब चुनाव हुए, आप Lok Sabha में भी चुन के आ गए, तो आपको चौदह दिन के अंदर सीट छोड़नी होगी अपने विधानसभा की। समझ रहे, स्टेट लेजिस्लेचर की दो, एक टाइम पे दो हाउस के आप मेंबर नहीं रह सकते, एक ही हाउस के मेंबर रह सकते हैं।
उसके बाद दोस्तों अगर आप रिजाइन करते हैं, ठीक है, रिजाइन बिल्कुल आप रिजाइन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। Rajya Sabha में है तो आप Rajya Sabha को, Rajya Sabha के जो चेयरमैन होता है उसको रेजिग्नेशन दे दीजिए, Lok Sabha में तो Lok Sabha के स्पीकर को रेजिग्नेशन दे दिए, तब आप रिजाइन कर सकते हैं, तब वैकेशन यहाँ पे मतलब सीट जो है वो वैकेट हो जाएगी, खाली हो जाएगी। अगर आप एब्सेंट है, भैया बढ़िया है, चुन के आ गए, Lok Sabha में जा ही नहीं रहे हैं, ठीक है, तो ठीक है। जैसा स्कूल और कॉलेजेस में हम देखते हैं कि जब हम नहीं जाते हैं तो एक टाइम पीरियड दिया जाता है ना कि 20 दिन तक एब्सेंट रहे तो बेटा फिर तुमको एडमिट कार्ड नहीं देंगे और तुमको स्कूल से भी बाहर निकाल देंगे। तो ऐसे ही पार्लियामेंट में भी होता है कि अगर 60 दिन तक आप एब्सेंट हैं, नहीं जा रहे हैं, परमिशन लेनी पड़ती है यहाँ पे हाउस से, वैलिड रीजन देना पड़ता है कि मैं एब्सेंट रहूंगा, लेकिन चुन के आ गए हैं, सारे पर्क्स आप ले रहे हैं, बढ़िया सैलरी उठा रहे हैं, लेकिन जा नहीं रहे हैं, अटेंड नहीं कर रहे हैं मीटिंग्स को, तो पता है क्या होगा, आपको निकाल दिया जाएगा। बिल्कुल, अगर 60 दिन के अंदर, 60 दिन से ज्यादा आप एब्सेंट हो रहे हैं, ठीक है, विदाउट परमिशन, तो आपको निकाल दिया जाएगा। तो ये लिमिट होती है, ठीक है। हां, इसमें जब Lok Sabha या Rajya Sabha सेशन में नहीं है या जब उसको एडजॉर्न किया गया, वो टाइम इसमें नहीं काउंट किया जाता। इसके बाद दोस्तों मान लीजिए कोर्ट ने बोल दिया कि जो इलेक्शन है, ठीक है, वो बिल्कुल नल एंड वॉइड है, तब वो सीट जो है वो फिर वैकेट मतलब खाली हो जाएगी, फिर जगह खाली हो जाती है। अगर हाउस उसको एक्सपेल कर दे तब यहां पे सीट खाली हो जाती है। अगर मान लीजिए कि वो प्रेसिडेंट या वाइस प्रेसिडेंट बन गया, तो मैंने बताया था ना प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट में जिस भी हाउस का मेंबर है उसको इस्तीफा देना पड़ेगा, तब यहां पे वैकेंसी जनरेट हो जाती है। और अगर मान लीजिए वो किसी स्टेट का गवर्नर बना दिया गया, तब वैकेंसी जनरेट। कहने का मतलब यह है कि एक टाइम पे एक ही काम हो सकता है, समझ रहे हैं। अगर आप प्रेसिडेंट बनेंगे तो प्रेसिडेंट ही रहिए, गवर्नर बनेंगे तो गवर्नर ही रहिए, ठीक है। Rajya Sabha के मेंबर है तो Rajya Sabha के ही रहिए, ऐसा नहीं Rajya Sabha, स्टेट लेजिस्लेचर, Lok Sabha हर जगह से सैलरी उठा रहे हैं, ऐसा नहीं है, ठीक है। एक टाइम पे एक ही काम होगा। बहुत बढ़िया सैलरीज है दोस्तों। <laughs> सैलरी की अगर बात करें, यहाँ पे सैलरी सब पूरा बकायदा यहाँ पे और मतलब इसके प्रोविजंस दिए गए हैं। और अगर सैलरी से रिलेटेड कोई भी बिल पास होता है ना तो ये मेंबर्स बिल्कुल मना नहीं करते, फटाक से पास हो जाता है। बाकी बहुत सारी इनको travelling facilities, medical facilities, vehicle advance सब मिलता है, ठीक है। अब अगर हम बात करें कि इनकी सैलरी है कितनी, तो 2010 में 16,000 से इनकी सैलरी 50,000 कर दी गई। बेसिक है, इसमें बहुत कुछ जुड़ता है, देख लीजिए क्या क्या जुड़ता है। कंस्टिट्यूएंट्स अलाउंस कितना मिलता है इनको, 20,000 से 45,000, रहने का इतना मिलता है, मतलब 50,000, 16 से 50,000 और 20 से 45,000, इसके बीच में ये आप और जोड़ लीजिए, ठीक है, और जोड़ते रहिए, 1 से 10,000 हर दिन का, each day of residence on duty, ठीक है, ऑफिस एक्सपेंसेस 20 से 45,000, तो इतना बढ़ा दिया गया है, समझ रहे हैं। तो अच्छा खासा पैसा मिलता है हमारे नेताओं को, और ये सब कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से दिया जाता है, ठीक है। अब उसके बाद बहुत सारी और भी चीजें इनको दी जाती हैं, ठीक है। अब अगर बात करें कि Rajya Sabha के जो चेयरमैन होता है और Lok Sabha का जो स्पीकर है तो उसकी सैलरी कितनी होती है, वन पॉइंट, Rajya Sabha का जो चेयरमैन होता है उसकी 1.25 लाख पर मंथ होती है। अब Rajya Sabha का चेयरमैन कौन है, वाइस प्रेसिडेंट, तो वाइस प्रेसिडेंट की सैलरी कितनी है, 1.25 लाख पर मंथ। समझ गए, क्लियर हुआ कि नहीं कि वाइस प्रेसिडेंट की जितनी सैलरी है नहीं मिलेगी उसे भाई, ठीक है।
Lok Sabha के स्पीकर की सैलरी कितनी होती है? जो मेंबर्स की सैलरी होती है, क्योंकि Lok Sabha का जो स्पीकर होता है वो मेंबर ही होता है हाउस का, ठीक है। तो Lok Sabha के जो स्पीकर की सैलरी होती है वो जितना मेंबर्स को मिलता है उतना ही उसको मिलता है, समझ रहे हैं। तो ये बेसिक्स थे, इंट्रोडक्शन Lok Sabha और Rajya Sabha. अब अगले पार्ट में दोस्तों हम स्पीकर्स के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing.